नमस्कार, मैं हूं जयश्री नागदा और आप देख रहे हैं सीबीसी न्यूज़ राजस्थान। Udaipur जिले में आतंक बन चुका आदमखोर तेंदुआ आखिरकार वन विभाग के पिंजरे में कैद हो गया। जिले के जावरमाइंस थाना क्षेत्र में बीते 3 महीनों में 7 लोगों को मौत के घाट उतारने वाले तेंदुए को वन विभाग की टीम ने गुरुवार सुबह दबोच लिया। दरअसल तेंदुआ शिकार की तलाश में गांव पहुंचा। इस दौरान गांव से सटे जंगलों में तेंदुए को पकड़ने के लिए पिंजरे लगाए गए थे, जहां तेंदुए को ललचाने के लिए बकरा बंधा हुआ था। इस दौरान बकरे पर हमला करने के लिए जैसे ही तेंदुआ पिंजरे के नजदीक पहुंचा, पिंजरा बंद हो गया और आदमखोर बन चुका तेंदुआ वन विभाग के पिंजरे में कैद हो गया। आदमखोर तेंदुए को पकड़ने के लिए पिछले 7 दिनों से सर्च ऑपरेशन जारी था, जिसके लिए Udaipur समेत Jaipur, राजसमंद और चित्तौड़गढ़ से भी तेंदुए को पकड़ने के लिए ट्रैंकुलाइज टीम पहुंची थी, जो 24 घंटे जंगलों में तेंदुए की तलाश में जुटी हुई थी। इस दौरान वन विभाग द्वारा 8 पिंजरे, 20 ट्रैप कैमरे और 80 से ज्यादा वनकर्मी दिन रात आदमखोर को पकड़ने की कोशिश में जुटे हुए थे, लेकिन कई बार तेंदुआ दिखाई देने के बावजूद वन विभाग की गिरफ्त में आ न सका। इसके बाद गुरुवार सुबह वन विभाग की टीम को कामयाबी मिली है। आदमखोर हो चुके तेंदुए के पकड़े जाने के बाद अब ग्रामीणों ने भी राहत की सांस ली है। जावरमाइंस थाना क्षेत्र के सिंगटवाड़ा के रहने वाले हरिराम ने बताया कि पिछले कुछ दिनों से तेंदुए के आतंक की वजह से घर में रहना मुश्किल हो गया था, लेकिन अब जब आदमखोर तेंदुआ पकड़ में आ गया है तो हम भी अपने घर में चैन से रह पाएंगे। रेंजर सुरेंद्र सिंह ने बताया कि तेंदुए को पकड़ने के लिए पिछले 7 दिनों से अभियान के तहत लगातार वन विभाग की टीम जंगलों में घूम रही थी। ऐसे में तेंदुए के पांव के निशान के आधार पर उसकी पहचान की गई, जिसके बाद उसके विचरण वाले क्षेत्रों में पिंजरे रखे गए ताकि जल्द से जल्द उसे पकड़ा जा सके। इसके बाद भूख से बेताब तेंदुआ जब जंगल से गांव की ओर पहुंचा तब वह वन विभाग के पिंजरे में कैद हो गया, जो फिलहाल पूरी तरह सुरक्षित है, जिसे Udaipur के सज्जनगढ़ बायोलॉजिकल पार्क लाया जा रहा है। आदमखोर तेंदुआ पिछले एक महीने में जावरमाइंस थाना क्षेत्र के 4 लोगों को मौत के घाट उतार चुका है। वहीं कई मवेशियों को अपना शिकार भी बना चुका है। इसके बाद भयभीत ग्रामीणों ने तेंदुए को पकड़ने के लिए विरोध शुरू किया था। ग्रामीणों के विरोध के बाद अब वन विभाग की टीम ने भी सर्च ऑपरेशन शुरू किया, जिसके 7 दिन बाद अब वन विभाग को कामयाबी हाथ लगी है। बता दें कि तेंदुआ जून में Udaipur के जावरमाइंस थाना क्षेत्र में घर में सो रही मांगीबाई, मानसिक विक्षिप्त केसरी, अमरीबाई और एक अन्य महिला को अपना शिकार बना चुका है। सीबीसी न्यूज राजस्थान की यह खबर आपको कैसी लगी, नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। अगर आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो सीबीसी न्यूज का चैनल सब्सक्राइब करिए, पास में दिख रहे बेल आइकन को भी दबाइए, ताकि जब भी हम आपके लिए कोई खबर, कोई जानकारी लेकर आएं तो सबसे पहले आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचे। अगर आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो सीबीसी न्यूज का पेज लाइक करिए। अगर आप इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो आप हमें फॉलो कर सकते हैं।